Okay, तो साइंस का लेक्चर नंबर थ्री लेके आ गया हूं, crop production and management. तो crop production में आपने अभी तक सीख लिया था कि भाई हमारी सॉइल की प्रिपरेशन कैसे होती है, कैसे हम सॉइल को प्रिपेयर करते हैं for the manufacturing of crop या ग्रेन्स या कुछ भी जो है। फिर हमने पढ़ लिए थे खरीफ क्रॉप और रबी क्रॉप, जिसके मैंने आपको नोट्स भी दे दिए थे। अब आज जो हम बात करने वाले हैं, एक और नए इंस्ट्रूमेंट की बात करने वाले हैं जिसका नाम है होए। और इस होए का आपके पास किताबों में डायग्राम है। हमारे पास ये होए जो है वो एक और हमारे पास क्या है, एक और डिवाइस है। ये एक और डिवाइस है जिसकी मदद से जिसकी हम मदद से या तो वीड्स को या तो वी, अभी आगे आने वाले लेक्चर्स में हम आपको वीड्स भी समझाएंगे, या तो वीड्स को उखाड़ने के लिए काम करते हैं, to remove to remove weeds, या हम सॉइल को लूजन करते हैं। तो लूजनिंग ऑफ सॉइल क्या करते हैं हम, लूजनिंग ऑफ सॉइल किसकी मदद से करते हैं, इस होए की मदद से, लूजनिंग ऑफ सॉइल। इस होए की मदद से एक डिवाइस है जिसकी मदद से हम सॉइल को क्या करते हैं, लूजिंग करते हैं, और unwanted plant which grow along with the crop, इसमें लिखते हैं हम वीड्स में बार बार एक्सक्यूज मी बार बार हम डेफिनेशन लिखते हैं अनवांटेड। अनवांटेड का मतलब होता है जिसकी जरूरत हमको नहीं है। Unwanted plants which grows along the <clears throat> crop are called are called weeds. अब आप बोलोगे सर वीडीसाइड्स क्या होते हैं फिर? बेटा वीडीसाइड्स जब बहुत सारे हों, अब एक दो प्लांट ऐसे जंगली आपके सामने आ जाएं और एक दो जंगली प्लांट्स आपके सामने आ जाएं तो आप उसको निकाल लोगे, या तो खुरपी उरपी से निकाल लोगे, या नॉर्मली आपके पास जो होए है उससे निकाल लोगे, जो होए वो होता है ना वो उससे निकाल लोगे। तो एक ऐसा डिवाइस जिसकी मदद से हम सॉइल को लूजन भी करते हैं और सॉइल के अंदर जो अनवांटेड वीड्स हैं या अनवांटेड प्लांट्स हैं जो क्रॉप के साथ ग्रो होकर क्रॉप के साथ ग्रो होकर उनके सारे न्यूट्रिशन को ले लेते हैं, सारे न्यूट्रिशंस को हासिल करके खुद बड़े हो जाते हैं और बेचारे क्रॉप नन्हे मुन्ने रह जाते हैं। तो ऐसे प्लांट्स को हम कहते हैं वीड्स, और उनका इस्तेमाल हम इस इस डिवाइस का इस्तेमाल उन वीड्स को निकालने के लिए, रिमूव करने के लिए करते हैं। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, कि हम सॉइल को प्रिपेयर करने के लिए, वो लूजनिंग करने के लिए भी हम इस्तेमाल करते हैं। जैसे टिलिंग हुआ, मैंने कल बताया था, प्लगिंग हुआ, प्लगिंग के बारे में हमने डिस्कस किया था कि प्लग क्या होता है। तो देखो, सबसे पहली चीज़ प्लग वग तो छोड़ दो, अब हम लोगों ने पिछली क्लासेस में डिस्कस कर लिया था। एक चीज़ और बताई थी जिसका नाम था सोन। मैंने बोला था ऐसे प्लांट जिनको हम सोन किया जाता है कुछ इस समय, कुछ इस समय, कुछ विंटर में, कुछ समर में करते हैं, कुछ रेनी सीजन में करते हैं। समर में तो हम हार्वेस्ट करते हैं जनरली, रेनी सीजन में करते हैं तो कुछ और बोलते हैं, और समर सीजन में बोलते हैं करते हैं तो विंटर सीजन में करते हैं तो कुछ और बोलते हैं। अच्छा, एक बात बता सकते हो, विंटर सीजन में सोन करने वाले प्लांट्स को कौन से प्लांट्स कहा गया था? कोई भी बोल सकता है, कोई भी। विंटर सीजन में सोन करने वाले प्लांट्स को कौन से प्लांट्स बोला गया था? खरीफ या रबी? सब लोग कॉपियों में तो नहीं झांक रहे? हेलो, ऐसे प्लांट्स, ऐसे प्लांट्स जिनको हमने विंटर में सोन किया था, वो प्लांट्स को क्या नाम दिया था हमने? रबी या खरीफ? जल्दी बोलो, आपने आपसे बोलो, पिछले लेक्चर पढ़ के आए हो। Very good, rabi crop, rabi crops जिनको हम सोन करते थे या सोइंग करते थे। अब सोइंग का मतलब होता है सीड को सीड को सीड को क्या करना, सीड को उतारना या डालना काय में, सॉइल में, ताकि वो अगली प्रोसेस में जा सके, जिसको बोलते हैं जर्मिनेशन वगैरह। फिर क्रॉप उगती है, फिर क्रॉप को पानी दिया जाता है, फिर पानी के भी डिफरेंट डिफरेंट तरीके होते हैं। फिर हम लोग क्या करते हैं, उसमें एडिंग मैन्योर एंड फर्टिलाइजर करते हैं, फिर पानी वगैरह देते हैं, रेगुलर इंटरवल पर पानी देते रहते हैं। फिर क्या होता है, हार्वेस्ट होता है। तो सबसे पहला जो प्रोसेस है हमने कर दिया है इन सब की मदद से। उसके बाद हम हम सोइंग कर रहे हैं। सोइंग अलग अलग तरीके से किया जाता है, सोइंग के भी डिफरेंट डिफरेंट मेथड होते हैं। जैसे एक होता है नाम कल्टीवेटर। क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? कल्टीवेटर। अब कल्टीवेटर भी एक सोइंग मशीन है। क्या बोलते हैं इसको? Sowing machine. क्या बोलते हैं इसको? Sowing machine. इस सोइंग मशीन के माध्यम से भी हम क्या करते हैं, सीड को पहुंचाते हैं सॉइल तक, सॉइल तक पहुंचाते हैं। कहां तक पहुंचाते हैं? सॉइल तक। क्यों पहुंचाते हैं भाई? ऑब्वियसली क्रॉप उगाना है। तो सोइंग मशीन यानी कल्टीवेटर जो होती है वो एक प्रकार की सोइंग मशीन भी होती है, और इसको हम सीड ड्रिल भी बोला जाता है। क्या बोलते हैं हम इसको? सीड ड्रिल्स भी बोलते हैं। अब सीड ड्रिल्स जो पुराने टेक्निक्स थी ना, सीड को इंजेक्ट करने के लिए ट्रेडिशनल टूल किए जाते थे, ट्रेडिशनल टूल होते थे, उनको सीड ड्रिल्स भी बोलते हैं। एक ट्रेडिशनल टूल था, एक ट्रेडिशनल हमारे पास एक टूल था, मैं बताता हूं आपको ट्रेडिशनल टूल्स हमारे पास कौन से थे, मैं बताता हूं। आपने कभी राशन की दुकान पे तेल वाले को देखा होगा, तो वो जब तेल निकालता है, वो कुप्पी में भरता है, तो उसके ऊपर एक वो फनल टाइप इस्तेमाल करता है, जो ऊपर से थोड़ी चौड़ी होती है, फिर वो यहाँ से ऐसी होती है, फिर यहाँ से वो पाइप लगा रहता है। बोलो हाँ या ना? ये ये एक फनल होती है, आपने राशन की दुकान पे चेक किया होगा। तो वो क्या होता है, यहाँ से वो तेल डालता है ताकि तेल इस कुप्पी के अंदर भरा जाए। अगर मैं तेल को ऐसे ही भरूंगा तो तेल के फैलने के बहुत सारे चांसेस होते हैं। तो ऐसे ही मेरे प्यारे बच्चों, एक ट्रेडिशनल मेथड से हम सीड को इंजेक्ट करते थे। क्या करते थे? सीड को inject inject into the soil. Seed को हम इंजेक्ट करते थे इनटू the soil, जिसमें हम ट्रेडिशनली उसको सीड ड्रिल कहा जाता है, जिसको हम सीड को कहाँ डालते हैं, सॉइल के अंदर, और फिर धीरे धीरे हल्का हल्का पानी देते रहते हैं। देखो ये प्रोसेस बीच में आती है कि थोड़ा पानी तो दिया जाता है ताकि सॉइल भी थोड़ी सी लूज हो जाए, थोड़ी वेट हो जाए, ताकि एक प्रॉपर एटमॉस्फेयर बन जाए किसी भी सॉइल, किसी भी सीड का जर्मिनेशन का, किसी भी सीड के जर्मिनेशन का एक प्रॉपर क्या हो जाए मेरे प्यारे बच्चों, एक प्रॉपर तरीके से, एक प्रॉपर तरीके से क्या हो जाए, एक माहौल, यानी उसको एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट मिल जाए। अब सोच के देखो, अगर तुम्हें पढ़ाई का एनवायरनमेंट नहीं मिले, अभी आसपास डीजे बज रहा हो, तुम्हें सुनाई कुछ नहीं दे रहा हो कि जो पुनीत सर पढ़ा रहे हो, क्या तुम एनवायरनमेंट में रह पाओगे? क्या तुम उस एनवायरनमेंट में पढ़ पाओगे? हाँ, उस एनवायरनमेंट में तुम डांस जरूर कर पाओगे, लेकिन क्या पढ़ पाओगे? नहीं पढ़ पाओगे। इसीलिए सॉइल के लिए भी जर्मिनेशन का एक एनवायरनमेंट, यानी उसके लिए कुछ कंडीशंस को बनाया जाता है, आर्टिफिशियली नहीं बनाया जाता है। हम लोग पानी देते हैं, हम लोग ही तो सब कुछ करते हैं, फिर वो अपने आप काम होता है, सॉइल से वो चीज़ लेते हैं। तो ये होगा ट्रेडिशनल टूल, ये हो गई सीड ड्रिल्स, ये हो गया कल्टीवेटर। कल्टीवेटर्स कुछ नहीं होते, वो आधुनिक टेक्निक्स हैं। आधुनिक मतलब न्यूली जनरेटेड टेक्निक्स, जिनको हम मशीनी टेक्निक्स भी बोलते हैं। तो these are machines, जो एडवांस टेक्नोलॉजी है, एडवांस टेक्निक्स। लिख लो, इतना छाप लो जल्दी फटाफट। ओके, तो I hope तुम लोगों ने ये सब लिख लिया होगा। अब बात करते हैं एक और बहुत खूबसूरत नाम, जिसका नाम है मैच्योर, है ना? नहीं सर, मैन्योर है सर, क्यों डरा रहे हो आप? मैच्योर क्या होता है? अरे मैन्योर है, लेकिन इसकी खूबसूरती यह है कि किसी भी चीज को मैच्योर करने के लिए हमें एक पुश देना पड़ता है। मैं बताता हूं कैसे।
जैसे अभी आप मैच्योर हो गए हैं, इतने मैच्योर समझदार हो गए हैं कि आपको कोई इजीली बेवकूफ़ नहीं बना सकता। एक छोटे से बच्चे को मैंने क्या करा, उसके पास टू एक वन हंड्रेड रुपी का नोट था। <laughs> मेरे आया था छोटा सा बच्चा, राखी के बात है। तो मैंने क्या करा, मैंने उसको क्या करा, मैंने कहा बोला मेरे पास दो नोट हैं, और मैंने वो टेन टेन रुपीज़ के नोट दिए उसको। मैंने कहा मेरे पास दो हैं, तुम्हारे पास एक है, मेरे दोनों तुम रख लो, तुम्हारा एक मुझे दे दो। तो उस बच्चे ने पता क्या करा, अरे वाह मेरे पास तो दो दो नोट आ गए। अब उसको उसकी वैल्यू नहीं पता थी। ऐसे ही ऐसे ही हमारे पास जो बेचारे प्लांट होते हैं ना, उनको मैच्योर करने के लिए, उनको जल्दी बड़ा करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं मैन्योर। और इन मैन्योर्स के साथ हम इस्तेमाल करते हैं एक और चीज का नाम, जिसका नाम है फर्टिलाइजर्स। फर्टी सर क्या स्पेलिंग लिख लो, फर्टिलाइजर्स। अब आपने इनका नाम तो सुना होगा, ऑब्वियसली आपको अपनी टीचर ने पढ़ाया होगा, लेकिन मैं भी आपको पढ़ा देता हूं, कोशिश करता हूं अपने लेवल पे अच्छे से समझाने की। आपको समझ में आया ना कि मैच्योर क्यों करा हमने, क्योंकि उसको बड़ा करना था। अब भी तो हम भी तो बड़े हुए, छोटे से बच्चे फिर बड़े बड़े, अभी देखो कितने बड़े हो गए, आप लोग भी बड़े हो गए, अभी नाइन्थ में आओगे, फिर टेंथ में आओगे, फिर इलेवेंथ में आओगे। तो भाई पुश तो दिया ना। अब सॉइल के पास वो सारी चीजें हो सकता है अवेलेबल हो और हो सकता है अवेलेबल ना हो। तो ऐसा हमें कुछ बाहर से कुछ बाहर से हमें उनको देना पड़ेगा, बाहर से कुछ न्यूट्रिशंस हमें देने पड़ेंगे जो सॉइल के पास नहीं है। तो उन न्यूट्रिशन की जरूरत जो क्रॉप को होती है, जो क्रॉप्स को होती है जल्दी ग्रो करने के लिए, ग्रो करने के लिए वो हम प्रदान करते हैं adding manures and adding fertilizer. By by adding manures and by adding fertilizer. बेटा म्यूट कर लो देवांश, बेटा म्यूट करो। हाँ, by adding by adding manures and by adding fertilizers, इन दोनों को ही सॉइल में ऐड किया जाता है। ऐसा नहीं प्लांट को खिलाया जाता है, ले बेटा खा ले, ना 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 ना, ऐसा नहीं करते। पुनीत सर थोड़ी जाएंगे कि जाओ जो बेटा वो प्लांट उग नहीं रहा उसको खिलाओ जरा मैन्योर, जरा खिलाओ थोड़ा सा बढ़ जाएगा, ऐसा थोड़ी होता है। हम तो सॉइल में दे देते हैं, फिर सॉइल उसको न्यूट्रिशन को प्लांट्स को देता है with roots, from roots, roots के जरिए। अब मैन्योर्स क्या होते हैं और फर्टिलाइजर, आपको याद होने का तरीका मैंने बता दिया। मैच्योर, मैच्योर करने के लिए एडिशनल पुश, उसको क्या कहा, मैन्योर। और मैन्योर के साथ क्या इस्तेमाल किया, फर्टिलाइजर। और फर्टिलाइजर का इस्तेमाल क्यों किया वो भी हम आपको समझा देंगे। आप कहोगे सर मैन्योर में ही सब कुछ था तो फर्टिलाइजर्स को क्या इस्तेमाल किया, अरे बताते हैं, डरो क्यों रहे हो। अब सुनो मैन्योर्स क्या थे।
मैन्योर्स हम लोग नेचुरली, मैन्योर्स को नेचुरली कुछ ऐसे एडिशनल न्यूट्रिशंस को तैयार करने के लिए, एडिशनल न्यूट्रिशंस को बनाने के लिए या तैयार करने के लिए, to manufacture them, to manufacture them, हम लोगों ने नेचुरली ऑकरिंग जैसे काउडंक और नेचुरल वेस्ट, नेचुरल वेस्ट का यूज किया, का यूज किया। अब सोचो किसने बनाया होगा। गोबर लिया, प्लांट्स जो मरे हुए पौधे हैं उनको इस्तेमाल किया, और भी बहुत सारे ऐसे जैसे अर्थवॉर्म वगैरह हों, इनको न, ये मैन्योर नहीं है, ध्यान रखना। ये अर्थवॉर्म को जो मैन्योर्स होते हैं वो जल्दी ग्रो होने देते हैं, वो भी बहुत जल्दी से ग्रो करने देते हैं। तो ऐसा नहीं है कि जो मैन्योर है वो अर्थवॉर्म ही होते हैं, नहीं, मैन्योर तो हमारे पास जो नेचुरल ऑकरिंग फर्टिलाइजर्स होते हैं, नेच, इसको हाँ ये कह सकते हो मैन्योर are naturally जो हमें मिलते हैं नेचर से, उन फर्टिलाइजर्स को, उन फर्टिलाइजर्स को हम क्या बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों, हम बोलते हैं मैन्योर। अब आप समझेंगे फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं, फिर आपको मैन्योर और अच्छे समझ में आएगा और क्लियरिटी आएगी। Fertilizers are the are the additional nutrition, are the additional nutrition which is given to the plants, which is given to the plants, plants which are very essential, which are essential, essential for the plants to mature faster, और मैच्योर के बाद फास्टर के बाद डेवलप, और डेवलप के बाद ग्रो। कोई सी भी लैंग्वेज लिखो, ये मेरी सब, ये सारी लैंग्वेज मेरी है, आप कुछ भी लिखो। Are the additional nutrition, fertilizers are the additional nutrition which, अब फर्टिलाइजर बनाए जाते हैं उसके अंदर होता क्या, are the additional nutrition which is given to the plants which are essential for the plant to mature faster, develop faster और ग्रो फास्टर। अब होता क्या है प्रॉब्लम, सुनो, जो सॉइल नहीं दे पाती है, सॉइल के पास इतने न्यूट्रिशन जैसे फॉस्फोरस हुआ, फॉस्फोरस हुआ। Phosphorus is very much phosphorus is very necessary for the plants to grow quickly. जैसे नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया आपने सुना होगा, तो नाइट्रोजन की भी जरूरत पड़ती है for the protein, for protein. तो सॉइल के पास इतनी मात्रा में नहीं होता जिसकी जिससे वो प्लांट्स बहुत इजीली ग्रो कर पाएँ, जल्दी ग्रो कर पाएँ। इसलिए हम लोगों ने एडिंग क्या करा, उसमें मैन्योर किए और फर्टिलाइजर किए। अब क्या होता है, फर्टिलाइजर्स को क्या करते हैं हम बेटा, केमिकल फैक्ट्रीज में बनाते हैं। They are fertilizers, they are manufactured, they are manufactured in chemical factories, और ये केमिकल्स का इस्तेमाल करके बनाए जाते हैं। इसलिए हम कहते हैं ज़्यादा फर्टिलाइज़र का भी इस्तेमाल करोगे तो हमारे लिए भी हानिकारक है और प्लांट के लिए भी हानिकारक है। हमारे लिए कैसे, अब ज़्यादा इस्तेमाल हो गया, हमने खा लिया वो बिना धोए, मान लो तुमने बिना धोए खाना वाना बनाया और खा लिया, तो वो फर्टिलाइज़र का कुछ अंश आपके पेट के अंदर जा सकता है, जिससे आपको फूड पॉइजनिंग भी हो सकती है और आपको कुछ बीमारियां भी हो सकती हैं। तो इसलिए फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल ज़्यादा करने का नहीं। और इन दोनों को ही हिंदी में क्या कहा जाता है बेटा, खाद। क्या बोला जाता है, खाद्य सामग्री। फर्टिलाइजर्स और मैन्योर को क्या बोलते हैं, खाद्य सामग्री। खाद्य का मतलब होता है कि ऐसे एजेंट, ऐसे चीज़ें, ऐसी चीज़ें दी जाएं किसको, सॉइल को, जिससे हमारे प्लांट्स को वो एडिशनल न्यूट्रिशन की ज़रूरत मिल जाए जो कमी पड़ रही थी सॉइल के अंदर, जिससे वो इजीली ग्रो कर पाएँ, डेवलप कर पाएँ और मैच्योर हो पाएँ जल्दी से। जैसे वो क्या होता है, देखो क्या होता है, एक सीजन के अंदर जल्दी से डेवलप होना पड़ता है। जैसे अगर आपने कोई चीज़ ठंड में उगाई है तो आपको उसको हार्वेस्ट करना है कब, समर में। अगर आप लेट हो गए, अगर आप लेट हो गए तो आपको कब हार्वेस्ट करना पड़ेगा, रेनी सीजन में। और अगर उस समय पहले ही बारिश गिर गई तो आपकी फसल, पकी पकाई फसल, क्रॉप खराब हो सकती है और लाखों करोड़ों रुपए का नुकसान हो जाता है बड़े बड़े कल्टीवेटर्स को, बड़े बड़े फार्मर्स को। इसलिए आपको हर चीज़ टाइम टू टाइम करना पड़ेगी, नहीं तो फिर नेचर भी आपके साथ काम नहीं कर सकता। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि मैन्योर्स और फर्टिलाइजर्स का भी इस्तेमाल हम इजी और सही तरीके से करें। ठीक है, इतना समझ में आया सबको? चलिए उतार लीजिए जल्दी। चलिए, I hope आपको समझ में आया होगा। अब मैं ये मिटा रहा हूं और हम आगे एक नए टॉपिक की बात करने वाले हैं जिसका नाम है इरिगेशन। क्या नाम है? इरिगेशन। अब बहुत इंपॉर्टेंट काम, बहुत इंपॉर्टेंट काम, प्लांट्स के लिए जीवन और मरण दोनों एक समान हो, हो जाएंगे अगर उसको प्लांट को पानी नहीं मिलेगा। जैसे एच टू ओ जिसको बोलते हैं वाटर, और वाटर को ही, वाटर को देना, किसको देना? प्लांट्स को, उस प्रोसेस में आता है इरिगेशन। अब आप बोलोगे सर इरिगेशन क्या होता है, तो मैंने आपको सबसे पहली क्लास में ही इरिगेशन की डेफिनेशन बताई थी। अगर नहीं याद है तो अभी बता देते हैं, और जिसने नहीं देखी प्लस क्लास फर्स्ट क्लास उसको भी हम बता देते हैं। इरिगेशन क्या था? एट रेगुलर इंटरवल, एट नहीं नहीं ऐसे नहीं लिखो, ऐसे नहीं लिखो, ऐसे नहीं लिखो, ऐसे नहीं। Every living being, every living being requires water to survive, water to survive on this planet, on this planet. So therefore crop also needs, crop also need water to survive or even to grow at regular interval, at regular interval. Ink पिला दें इसको। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपको ये समझ में आया होगा कि भाई हर एक इंसान, हर एक लिविंग बीइंग को पानी की आवश्यकता होती है to survive on this beautiful planet called earth, blue planet. तो इस ब्लू प्लैनेट यानी अर्थ के अंदर, इसको अर्थ को ब्लू प्लैनेट इसलिए बोलते हैं क्योंकि पानी बहुत है इसमें। अब वो पानी पीने लायक कितना है उसकी बात मत करो, हम बात करने वाले हैं every living require every living beings required water to live और to survive on this particular planet called earth planet. अब पानी की आवश्यकता एकदम ऐसे थोड़ी है कि पानी ही पीते रहोगे, तो एट रेगुलर इंटरवल हर क्रॉप को भी आवश्यकता होती है टू सर्वाइव और टू ग्रो और टू डेवलप। डेवलप होने के लिए भी पानी की आवश्यकता होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं पानी का इवोपरेशन भी होता है। प्लांट्स की प्लांट्स के जो पत्तियां होती हैं उसमें से कुछ पानी सूरज की रोशनी के कारण भी इवोपरेट होता है। और आपने स्टोमेटा का नाम तो सुना ही होगा, स्टोमेटा छोटे छोटे छेद होते हैं जहां से पानी क्या होता है, इवोपरेट। अब खूबसूरत बात यह थी कि इस इरिगेशन का अलग अलग प्रकार से हम लोग पहले इरिगेशन करते थे, और इसको अच्छा जी, इसको at regular interval the process, this process ऐसे लिखो, this process is called Irrigation. This process of giving water to crop at regular interval is called irrigation. Irrigation very important, very important process, very important. पहले इतना नोट डाउन कर लो जल्दी फटाफट। I hope आप लोगों ने लिख लिया होगा। अब मेरे प्यारे बच्चों, इरिगेशन के भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते थे। उन टाइप्स में इसलिए नहीं जाऊंगा क्योंकि बहुत ट्रेडिशनल टाइप्स थे। ट्रेडिशनल, अगर मैं एक आध भूल रहा हूं तो तुम मुझे बताना। एक ट्रेडिशनल टाइप्स में सबसे पहले अगर मैं बात करूं, जैसे हैंड पंप, आपको पता है वो हैंड से पंप किया जाता था और उसको ऊपर पानी को लेके आया करता था। तो सबसे पहला आ गया हैंड पंप, मान लो अभी भी है, अभी भी जिंदा है ये वाले, तो हैंड पंप था। फिर एक था, दूसरा था चेन पंप। आपको याद होगा कि एक चेन लगा दी जाती थी और उसके ऊपर उसको चेन को घुमाया जाता था तो पंप होता था। तो एक था moat, M O A T, moat, मतलब छोटी छोटी नालियां बना दी जाती थी, उसमें पानी अपने आप पानी क्रॉप्स में चले जाता था। जो हमारा चौथा था, हमारा चौथा था वो था राहत। एक और नाम था राहत। राहत में क्या होता था बच्चे, एक काऊ को बांध दिया जाता था और उसके साथ एक लकड़ी बांध दी जाती थी ऐसे पीठ पे, तो काऊ ऐसे चलती जाती थी, ऐसे चलती जाती थी, चलती जाती थी, चलती जाती थी और उसको खोदा जाता था, उसको खोदा जाता था तो पानी बाहर आता था। एक और था ढेलकी। अब मैं अगर गलत स्पेलिंग नहीं लिख रहा हूं तो मुझे करेक्ट कर देना, ढेलकी या ढेकली, ढेकली था या ढेलकी था पता नहीं, मुझे याद है थोड़ा बहुत। तो उसमें क्या होता था, जैसे ना एक कुआं है, इस कुएं में एक वो हमने बांध दिया और यहाँ पर हम लोगों ने एक बाल्टी टांग दी और यहाँ पर हमने वेट कर दिया, वेट वेट बहुत ज़्यादा लगा दिया। तो क्या होता था, जब ये वेट ऊपर जाता था तो पानी नीचे जाता था बाल्टी, और फिर इस वेट को बढ़ा देते थे तो पानी ऊपर आ जाता था। तो ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे बार बार स्विंग होता था, जिससे पानी आता जाता था। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट ट्रेडिशनल मेथड से हम लोगों ने क्या किया, पानी को एक्सट्रैक्ट किया कुछ ज़मीन से, जैसे हमने कहा अंडरग्राउंड वाटर, अंडरग्राउंड वाटर जैसे हमारा ट्यूबवेल है आजकल, तो हमने अंडरग्राउंड से पानी को लेके आए, और कुछ हम लोगों ने नहर बनाई जिसको हम बोलते हैं नहर, that is called canal. तो कैनाल वहां इस्तेमाल की जाती है जहां पानी होता ही नहीं है या कोई नदी होती ही नहीं है। तो नदी का पानी आर्टिफिशियल तरीके से एक नाली के रूप में, जैसे नाली बनाते हैं उसको कैनाल बोलते हैं, कैनाल के रूप में, नहर के रूप में पानी को ट्रांसफर किया जाता है from one place to another place. इसमें कोई मोटर वोटर नहीं लगती, पंप नहीं खींचता। एक जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ नदी जा रही है और ये नदी जा रही है, अब हमें पानी की आवश्यकता इतनी दूर है, मान लो इस जगह पर हमें पानी की आवश्यकता है, तो क्या किया जाता है, इस नदी के पानी को हल्का सा टर्न देकर यहाँ पर ढलान पे, ढलान पे मतलब ऐसे इंक्लाइंड प्लेन पर हम लोगों ने एक आर्टिफिशियल क्या बना देते हैं, नाली टाइप, जिसमें से पानी मूव होता है और इस जगह पर पानी इकट्ठा हो जाता है। फिर यहाँ का पानी इस्तेमाल किया जाता है for different purposes. For example जैसे हमारे जो छोटे छोटे जो बकरी, भेड़ बकरी, गाय वगैरह होती है उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है, या फिर पानी के इरिगेशन के लिए इस्तेमाल। Irrigation is one of the major issues, जहाँ पर गाँव में पानी नहीं होता वहाँ पर कैनाल्स होती हैं। तो ये एक आर्टिफिशियल तरीका था जो पानी को एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र करने का। ऐसे बहुत सारे मेथड थे, लेकिन आज की स्थिति में हम लोगों ने कुछ नई टेक्निक, कुछ वाटर को सेव करने की टेक्निक्स इस्तेमाल करी, जो आपकी किताबों में भी है, जिसका नाम है, एक तो है ड्रिप इरिगेशन, तो एक और टाइप का इरिगेशन है जिसका नाम है ड्रिप इरिगेशन, और मेरे प्यारे बच्चों एक और है, क्या नाम है बताओगे, कोई बता पाएगा ड्रिप इरिगेशन के बाद? स्प्रिंकल। <laughs> स्प्रिंकल, स्प्रिंकलर होगा या स्प्रिंकल होगा? स्प्रिंकल कर लेते, स्प्रिंकल इरिगेशन। स्प्रिंकलर्स तो वो होते हैं जिससे होता है, अभी समझाएंगे पूरी लाइन। एक बात बताइए, किस किसने ये स्प्रिंकलर इरिगेशन होते हुए देखा है? किस किसने देखा है पहले तो बता दीजिए, और हाथ खड़ा कर लीजिए, हाथ खड़ा कर लीजिए, हाथ खड़ा कर लीजिए, हाथ खड़ा कर लीजिए, सबको देख जाऊंगा मैं। बहुत सारे लोगों ने देखा होगा। और बच्चों एक चीज़ बताऊं, मुस्कान ने भी देखा है, अच्छी बात है। मैं बताऊं तुमको, प्रेम ने भी देखा है। बहुत अच्छी बात यह रही, किस किस का ऐसा मन किया कि इसमें जाके नहा लें? मेरा तो किया, मेरा तो मन किया। मैं जब गांव से निकलता था ना अपने, तो वहां पर खेत में हरे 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 खेत में बीच में से एक पाइप निकलता था। अभी देखो मजा आएगा तुमको। ये मान लो खेत है बढ़िया और यहाँ एक पाइप है, उस पाइप को, उस पाइप पे ऐसे कुछ लगी रहती थी और यहाँ से उसका अंडरग्राउंड का क्या होता था, ट्यूब होता था, है ना। तो ऐसे पूरे ग्राउंड पे ऐसे पाइप लगा रहता था। अब क्या होता था, जब मैं देखता था तो उसमें से क्या होता था, पानी है ना ऐसे जाता था और वो ऊपर नीचे होता रहता था और घूमता रहता था। जब वो घूमता था तो पानी पूरी जगह पर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता था। म्यूट करना, तो पानी इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता था। जब पानी इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता था तो ऐसा लगता था कि हम किसी शावर के नीचे बढ़िया सा स्नान कर रहे हैं, शावर के नीचे। अब यहाँ पर कोई किसान जाके ऐसे हर जगह पानी नहीं डालता, तो वहां पर छोटे छोटे स्प्रिंकलर्स लगा दिए। क्या लगा दिए? स्प्रिंकलर्स। क्या लगा दिए? स्प्रिंकल। और स्प्रिंकल का मतलब होता है छिड़कना। ये छिड़कते ना अपन, आपने देखा वो पेंटिंग करते हैं कुछ लोग, तो अगर ब्लैक पेंटेड है, देखो मैंने अभी यहाँ पर एक ब्लैक पेंटिंग करी है, अगर आपको दिख रही हो तो मैंने यहाँ ब्लैक पेंटिंग करी है, देखो सबको दिख रही है ब्लैक पेंटिंग आपको। तो मैंने भी स्टार्स को बनाने के लिए, स्टार्स को बनाने के लिए मैंने सफेद वाला जो है ना वो स्प्रिंकल किया है इस पे। स्प्रिंकल का मतलब होता है छिड़कना। क्या होता है स्प्रिंकल का मतलब? छिड़कना।
तो उसमें भी पानी जो होता है ना वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है और बहुत कम मात्रा में हर एक पौधे के पास पहुंच जाता है, वो सेटल डाउन होता है और धीरे धीरे वो सॉइल के पास पहुंच जाता है। इससे हुआ क्या, पानी का बहुत ज़्यादा सेव हो गया। और किसी प्लांट को बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए, थोड़ा थोड़ा चाहिए प्लांट को पानी, तो वह स्प्रिंकल करके बहुत अच्छे से स्प्रिंकल्स का इस्तेमाल करके स्प्रिंकल इरिगेशन करते थे। ये सेम है जैसे आप अपने वॉशरूम में शावर से नहा रहे हो, एंजॉय। वॉशरूम में जब हमारे नए नए शावर लगे थे, अभी तो मैं अभी तो हर घर में होंगे आपके घर में, लेकिन जब हम लोग मग्गे से नहाते थे तो मज़ा नहीं आता था। तो नया नया शावर लगा, बढ़िया ऐसे पानी आता था, अपने आप नहा लेते थे, अपने आप साबुन लग जाता, फिर अपने आप नहा ले, कोई बाल्टी लगाने की ज़रूरत नहीं है कि पानी भर रहे हैं। तो वो स्प्रिंकलर्स जो है ना, वो ऐसे ही ऐसे ही वो मज़े लेते हैं अपने नहाने का। कौन लेते हैं नहाने का मज़े? क्रॉप्स। कौन लेता है? क्रॉप्स। और काहे में नहाते हैं वो? स्प्रिंकल इरिगेशन में। कौन से नहाते, किसने किस कौन नहलाता है? स्प्रिंकलर्स नहलाते हैं उसको। Very good. अब बात करते हैं ड्रिप इरिगेशन। अब बात करते हैं ड्रिप इरिगेशन की। जैसे कभी फॉर एग्जांपल आप छोटे होंगे, छोटे से बच्चे होंगे होंगे हंड्रेड परसेंट, कोई इतना बड़ा थोड़ी नहीं हुआ, <laughs> सब छोटे छोटे बच्चे होंगे। तो क्या होता है, हम जब छोटे होते हैं, अरे अभी छोटे, मैं तो बड़ा हो गया यार, मैं तो दाढ़ी आ गई। अच्छा एक बात बताऊं, जैसे छोटे से बच्चे जब मैं था, जब मैं छोटा सा बच्चा था, तो मेरे को समझ में नहीं आता था खाना क्या है। अब छोटे से बच्चे को खाना खिलाना, दूध पिलाना तो ज़रूरी है, नहीं तो फिर वो ग्रो कैसे करेगा, उसको प्रोटीन कैसे मिलेगा, वो डेवलप कैसे होगा, वो आगे कैसे बढ़ेगा, वो मजबूत कैसे होगा, उसके मसल्स कैसे बनेंगे। अब क्या होता था, जब हम लोग, जब मैं छः महीने का हुआ, ये आप भी जब छः महीने के होंगे तो आप मम्मी से पूछना, मम्मी आपको ज़बरदस्ती खिलाती थी खाना, ऐसे चम्मच ली और डायरेक्ट आपके मुंह में ऐसे डाल दिया, क्योंकि आप थोड़ी जा पाते थे किचन में, मम्मी मुझे भूख लग रही है, कोई थोड़ी बोल पाता था कि मम्मी मुझे भूख लग रही है। उसको बोलते हैं, अभी बताते हैं, इस एग्जाम्पल को दिमाग में रख के इसको समझना। जब ऐसी जगह हो जहां पानी की बहुत कमी हो, इसका मतलब यही है कि प्लांट्स खुद नहीं जा सकते पानी लेने, तो कोई आएगा उसको पानी देने, तो छोटे छोटे ट्यूब्स को रूट्स तक, छोटे छोटे ट्यूब्स को रूट्स तक पहुंचा दिया जाता है और वहां ड्रिप वाइज यानी बूंद बूंद थोड़ा थोड़ा पानी दिया जाता है, ताकि वो प्लांट एग्जैक्टली वैसा ही बढ़ जाए। पानी का ज़्यादा खत इसमें है ना, पानी की कमी होने के कारण उस जगह पर हम क्या करते हैं, ड्रिप इरिगेशन। अगर पानी ज़्यादा हो तो स्प्रिंकल कर लो, और पानी अगर कम हो तो ड्रिप कर लो। ड्रिप मतलब जैसे फॉर एग्जांपल ये प्लांट्स है, ये ये अरे यार प्लांट क्या ट्री बना देता हूँ, मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है, ट्री बनाई और यहाँ से गया एक पाइप, और इस पाइप के ज़रिए हम लोगों ने पानी कहाँ दिया, पूरे पेड़ को नहीं दिया, पेड़ को नहीं नहला रहे, हमें जहाँ देना है वहीं दे दिया। हमने कहाँ दे दिया, रूट्स में।
जिसकी मदद से पेड़ उतना ही तेजी से बड़ा होगा, क्योंकि बाहर से उसको पानी की जरूरत थोड़ी नहीं है, उसको तो रूट्स तक चाहिए पानी, तो हमने डायरेक्ट रूट्स में जाके दे दिया। जैसे छोटे से बच्चे को, अब वो जा तो सकता नहीं है किचन तक, तो छोटे से बच्चे को मम्मी खुद आई और उसी उसी को मुंह में डायरेक्ट खिला दिया। समझ में आया? उतारो।